ZOMBIE APOCALYPSE एक वीक में एक और मार्क जुकबग दो वीक में एक बुक पढ़ने का टाइम निकाल ही लेते हैं तो हमें भी बुक्स पढ़ने के लिए टाइम निकालना ही चाहिए हमारी लाइफ इतनी बड़ी नहीं है कि सबी चीज़े हम experience करके ही सीखे हम दूसरों के experience से भी सीख सकते हैं बुक्स पढ़ने से हमारी knowledge तो increase होती ही है इसके और भी बहुत से benefits हैं तो आईए देखते हैं book reading के benefits नमबर वन practical teaching self development books हमें ये सिखाती हैं कि ideas, values, knowledge को कैसे life में implement करें जो कि colleges और schools में नहीं सिखाया जाता या फिर मैं ऐसे कहूँगा कि बहुत कम colleges में सिखाया जाता है Jim Rohn जो कि American businessman, author, motivational speaker है कहते हैं कि हम उन 5 लोगों का average होते हैं जिनके साथ हम अपना ज़्यादा time spend करते हैं तो successful लोगों के जैसा बनने के लिए हमें या तो उनके साथ रहना चाहिए या फिर उनकी books पढ़नी चाहिए Second Wisdom works as a mentor for us books से गेन की हुई knowledge को हम actual situations में relate कर सकते हैं और ये knowledge हमारे actions को directions देती है हमें motivate करती है क्योंकि हम जैसा input अपने mind में डालेंगे वैसा ही हमारी understanding develop होगी और वैसा ही output होगा Number 3 Self development books हमारी awareness, imagination ability और quality of life improve करेंगी हम खुद के better version बन पाएंगे book reading से आप किसी भी field में अपनी skills improve कर सकते हैं book reading के और भी बहुत से benefits हैं जैसे इससे stress कम होता है memory sharp होती है, focus बढ़ता है और आपकी vocabulary अच्छी होती है तो friends ये थे book reading के main benefits और सबसे main बात ये है only reading से ही benefit नहीं होगा इनकी guidance लाइफ में implement करनी होगी आप इन art books से start कर सकते हैं number one How to win friends and influence people इस किताब में ऐसी techniques बताई गई हैं जिने follow करके आपकी social skills अच्छी हो जाएंगी और आप ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त बना पाएंगे number two Managing oneself by Peter Drucker इस book से हमें अपनी strengths का पता लगेगा और ये भी पता लगेगा कि कैसे हम उनका effective use कर सकते हैं number three Who Will Cry When You Die by Robin Sharma इस book को author ने 101 छोटे-छोटे chapters में डिवाइड किया है जिन से हमें ये सीखने को मिलता है कि हर दिन को completely कैसे जिया जाए number four Rich Dad, Poor Dad by Robert Kiyosaki इस book में ये सिखाया गया है कि जितनी चादर है उतने पैर नहीं पसारो बलकि चादर बड़ी करने के तरीके ढूंडो मतलब हमें अपना जाध हन पैसा बचाने की तरफ नहीं बलकि पैसा कमाने की तरफ देना चाहिए number five The Four Agreements by Don Miguel Rich ये book बहुत ही important है जो कि ये बताती है कि हम जैसे हैं वैसे क्यों है हमारा belief system कैसे काम करता है ये book हमें सिखाती है कि हमें खुद के against बोलने को avoid करना चाहिए number six Think and Grow Rich by Napoleon Hill इस book की खास बात ये है कि ये book 20 साल में लिखी गई है इस book में Napoleon Hill ने दुनिया के सबसे अमीर और successful लोगों से सीख कर 13 ऐसे principles बताए हैं जिने कोई भी follow कर ले तो successful हो जाएगा number seven How to Stop Worrying and Start Living by Dale Carnegie अगर आपको लग रहा है कि आप life की difficult stage से गुज़र रहे हैं तो आपको ये book पढ़नी चाहिए number eight The 80-20 Principle by Richard Koch इस book को पढ़ने के बाद आपको Pareto Principle का पता चलेगा जो ये कहता है कि 80% of results के लिए only 20% input ही responsible होते हैं तो friends ये थी eight of most important books इनके लावा और भी बहुत सी books हैं जिन में से top five books मैं आपको description में बता दूँगा और अगर आपको books read करते हुए vocab में problem आती है तो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा comment करके बताएं जिससे कि मैं books में use होने वाली vocab पर वीडियो बना दूँगा फ्रेंड्स लाइक करें अगर आपको ये वीडियो काम की लगी और चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बैल आइकन को ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो का notification मिल जाए थेंक यू फो गिविंग यूर टाइम